Hello students, welcome to Magnet Brains. हम आ गए अपने पार्ट जो है उसका क्वेश्चन आंसर लेकर। प्रश्न अभी हमने जस्ट कौन सा पढ़ा था, Megh Aaye. हमने बताया था यहाँ पर इस इस चैप्टर में सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी ने हमको बताया है कि किस तरीके से मेघ आए हैं, बादल आए हैं और उनकी तुलना गांव में आए हुए दामाद की तरह हो रही है। आसपास जो घटनाएं घट रही हैं वही वैसी ही प्रकृति में घट रही हैं, तो प्रकृति और दामाद की तुलना की गई है, इसलिए यहाँ पर मानवीकरण अलंकार है। तो अब यहाँ पर हम शुरू करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर जो हमारी बुक में दिए हुए हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या है, बादलों के आने पर प्रकृति में जिन गतिशील क्रियाओं को कवि ने चित्रित किया है उन्हें लिखिए। मतलब जो जो चीजें परिवर्तित हुई हैं हमें वो सारी लिखनी है। जैसे बादल आए तो फिर क्या हुआ कि आंधी चली, पेड़ झुके, और ये सारी चीजें हमें करनी है। तो कैसे हम करेंगे? बादलों के आने पर प्रकृति में निम्न गतिशील क्रियाएं हुई। बादलों के आने की सूचना देने के लिए बयार रूपी नवयुवतियां नाचते गाते देती हुई चलती हैं। तो जब आगे आ उसकी जो है सूचना देते हुए चल रही हैं। दूसरा, उनके उसके आगमन की सूचना से घर के खिड़की दरवाजे खुल गए हैं। यानी हवा जब बहुत तेज चलती है तो खिड़की दरवाजे खुल जाते हैं ना, तो उनके आने की खुशी से क्या हुआ है, खिड़की और दरवाजे खुल गए हैं। पेड़ों रूपी ग्रामीणों द्वारा बादल रूपी मेहमान को गर्दन उचकाकर देखा जा रहा है। तो जितने भी ग्रामीण हैं वो पेड़ों का रूप धारण करके वो दामाद को देखने की कोशिश कर रहे हैं। आंधी का आना और धूल का उड़ना, तो आंधी आई और धूल का उड़ना ऐसा प्रतीत हो रहा है कि नवयुवतियां बारात के आगे जो है घाघरा उठाकर भागती हुई चल रही हैं। नदी रूपी स्त्री का ठिठकना और बाकी नजर से देखना, यानी जो नदी है वो दामाद को देख रही है, वो कैसे देख रही है, बाकी नजर से, यानी कि तिरछी होके देख रही है। वो ठिठक गई है, शर्मा रही है और बाकी नजर से जो है वो दामाद को देख रही है। बुजुर्ग सदस्य रूपी पीपल का आगे बढ़कर मेहमान का स्वागत करना, अर्थात जो घर के बुजुर्ग होते हैं वो सबसे पहले स्वागत करते हैं। तो जो है बूढ़े पीपल को क्या बताया गया है, वो घर का बुजुर्ग बताया गया है, वो आगे बढ़कर, यानी कि वो खेत घर गांव के बाहर है तो वो सबसे आगे बढ़कर वो जो है मेहमान का स्वागत कर रहे हैं। स्वागत में तालाब रूपी सेवक का पारात भरकर पानी लाना। और क्या है, स्वागत करने के लिए, किसका स्वागत करने के लिए, मेहमान का स्वागत करने के लिए तालाब रूपी सेवक जो है वो परात में पानी भरकर लाया है उनके पैर धोने के लिए।
आकाश में बिजली का चमकना और वर्षा की बूंदों के रूप में विलन के अश्रु बहना। और फिर क्या होता है, आकाश में बिजली चमकती है और जब मिलन हो जाता है किसका, प्रेमी और प्रेमिका अर्थात दामाद और लड़की का, तो अश्रु बहने लगते हैं, अर्थात बादल खूब जोर से बरसने लगते हैं। तो शुरू से लेकर आखिरी तक का जितना भी वर्णन किया गया है उसे हमें यहाँ चित्रित करना है। नेक्स्ट, निम्नलिखित किसके प्रतीक हैं? धूल, पेड़, नदी, लता, तालाब। ये पूछे गए, नाम दिए गए हैं, इनकी किसके किसके रूप है। जैसे धूल, धूल किसका है? स्त्री का है। स्त्रियां क्या है, घाघरा उठा के आगे भाग रही थी तो स्त्री का है। पेड़ किसके हैं? नगरवासी के, हमने बताया था ना, गांव के जितने ग्रामीण हैं वो गर्दन उचका उचका के देख रहे हैं। नदी किसका प्रतीक है? स्त्री का। स्त्री क्या है, वो ठिठक गई है, शर्मा गई है और तिरछी नजर से वो दामाद को देख रही थी। लता, लता मतलब क्या है, मेघ रूपी नायक की प्रतीक्षारत नायिका। और लता क्या है, वो किवाड़ खोल के जो है देख रही थी। किसको देख रही थी? ना जो हमारे मेहमान आए हैं अर्थात दामाद आए हैं, वो कौन है? नायिका है। फिर ताल कौन है? ताल है सेवक, यानी कि सेवक जो है वो बालात परात भरकर पानी लेकर आया है उनके पैरों को धोने के लिए। लता ने बादल रूपी मेहमान को किस तरह देखा और क्यों? तो हमने क्या बताया था आपको, लता जो है वो नायिका है, यानी कि वो लड़की है जिसके वो हस्बैंड है। हम्म तो क्या वो किवाड़ खोल के उन्होंने जल, जल छोड़ी सी खिड़की इसकी या दरवाजे की किवाड़ हल्की सी खोली और उसमें से झांक के देख रही है। तो क्या दिया, लता ने बादल रूपी मेहमान को किवाड़ की ओर से देखा क्योंकि एक तो वह बादल को देखने के लिए व्याकुल हो रही थी और दूसरी ओर वह बादलों के देरी के आने के कारण रूठी भी हुई थी। तो क्या होता है ना कि जब किवाड़ से उठ के हमको कोई देख भी ना पाए और हम दूसरे को देख लें, तो क्या वो बहुत दिन से बादलों का इंतजार कर रही थी और रूठी हुई थी कि गुस्सा थी, क्यों नहीं आ रहे हो तुम, इतने दिन हो गए। तो अब क्या है, और आने की खुशी भी थी और देखना भी चाहती थी, तो वो हल्का सा दीवार खो, किवाड़ खोलती है और उससे देखती है ताकि वो दूसरे को देख सके मगर दूसरा कोई भी उसको ना देख सके। दूसरा मतलब जो उस मेहमान आए हैं अर्थात दामाद आए हैं। भाव स्पष्ट कीजिए। अब यहाँ पर जब हमारे पास भाव स्पष्ट करने के लिए आता है तो सिंपल सा मतलब होता है कि हमें अर्थ स्पष्ट करना है। क्या दिया है, क्षमा करो गांठ खुल गई अब भरम की। तो यहाँ क्या है, नायिका को यह भ्रम था कि उसके प्रिय अर्थात मेघ नहीं आएंगे, परंतु बादल रूपी नायक के आने से उसकी आशंका मिट जाती है और मेघ उसे भूल गए हैं, यह क्षमा याचना करने लगती है। तो उन्होंने क्या बोला था कि मेघ नहीं आए, तो इस चीज का बहुत गिला शिकवा था नायिका को, लेकिन जब वो आते हैं तो उनसे क्षमा मांगती कि हम ये सोच रहे थे कि आप हमें भूल गए हैं और नहीं आएंगे।
तो हम जो सोच रहे थे इसके लिए हमें आप क्षमा कर दीजिए और मेरे मन में जितनी भी गलत भावनाएं थी उसकी गांठें यानी कि वो सब चीजें भ्रम खत्म हो गए हैं। बाकी चितवन उठा निधि ठिठकी घूंघट सरके। तो यहाँ क्या दिया है, मेघ के आने का प्रभाव सभी पर पड़ता है। भाई जाहिर सी बात है, बादल आएंगे, इतनी तेज बारिश, हवा, बिजली चमकना सब कुछ होगा तो सभी पर असर पड़ेगा। तो क्या था, नदी रूपी ग्रामीण वधू जब ठिठक कर ऊपर देखने की चेष्टा करती है तो उसका घूंघट सरक जाता है और वह तिरछी नजर से आए हुए मेघ रूपी आगंतुक को देखने की चेष्टा करती है। तो यहाँ पर क्या बताया कि जो गांव की सामान्य स्त्री है वो क्या है, वो मेहमान को देखना, आगंतुक यानी कि पाहुन को देखना चाहती है। तो क्या है, अब हवा चलने के कारण जो है उसका पानी सरक रहा है तो उसको क्या बोला, ठिठक गई, यानी कि वो शर्मा गई। और धीरे से वो बाकी नजर से देखी और क्या हुआ, जो है वो शर्मा रही, घूंघट सरका। जैसे उसने ऊपर तक देखना तो उसका जो पानी था वो सरक रहा था तो घूंघट उसका सरक गया और वो तिरछी नजर से जो है वो मेघ को देख रही थी। मेघ रूपी मेहमान के आने से वातावरण में क्या परिवर्तन हुआ। अब मेघ रूपी जब मेहमान आए तो क्या क्या परिवर्तन हुआ, वो सारे परिवर्तन इसमें हमको लिखने। क्या लिखा, मेघ रूपी मेहमान के आने से हवा में तेज बहाव के कारण आंधी चलने लगती है, जिससे पेड़ कभी झुक जाते हैं तो कभी उठ जाते हैं, दरवाजे खिड़कियां खुल जाती हैं, नदियां बाकी होकर बहने लगती है, पीपल का वृक्ष झुकने लगता है, तालाब के पानी में उथल पुथल होने लगती है, अंत में आसमान से वर्षा होने लगती है। तो ये आपको बताना है पाठ के आधार पर ही कि क्या जब बादल आते हैं तो बहुत तेज हवा चलती है, हवा चलने के कारण धूल मतलब आंधी आती है तो धूल उड़ने लगती है, इसी हवा के कारण क्या होता है, पेड़ झुकते हैं और उठते हैं। इनमें क्या होता है, जो और बरगद जो बाहर पीपल का पेड़ लगा हुआ है गांव के बाहर, वो भी झुक झुक कर मेहमान मेघ के आने का स्वागत करते हैं। नदी जो है उसका पानी जो है एक तरफ को सरकने लगता है। पारात में पर मतलब तालाब का जो पानी होता है उसमें भी उथल पुथल मच जाती है। तो जितनी भी प्राकृतिक परिदृश्य होते हैं जो कि इस जो कविता है इसमें लिखे गए हैं, ये सारी चीजें आपको यहाँ पर सरल हिंदी भाषा में लिखना है। मेघों के लिए बन ठन के संवर के आने की बात क्यों की गई है? कवि ने मेघों में सजीवता लाने के लिए उसके बन ठन के संवरने की बात की है। जब दामाद बहुत दिनों के बाद ससुराल जाते हैं तो बन ठन के संवर के जाते हैं, ठीक उसी प्रकार मेघों के भी बहुत दिनों बाद आने से उन्हें बनने संवरने में देर हो गई है।
तो कहने का क्या मतलब है, इसलिए बन ठन के संवर के लिए बोला गया है कि जो है ना, जब दामाद मतलब हम कहीं बहुत दिन बाद जा रहे हों तो वहां पर क्या होता है, हम बहुत सच संवर के जाते हैं, इसीलिए। और बादल क्या है, पूरे एक साल बाद वहां पर आ रहे थे, इसलिए उसकी तुलना किससे की गई, दामाद से। दामाद भी जल्दी जल्दी घर नहीं आते, तो वो तो दोनों की तुलना करी गई। तुलना करने के कारण क्या बोला गया, जैसे दामाद आते हैं बहुत सच संवर के, बहुत एहतियात के साथ आते हैं, उसी तरह बादल भी क्या है, साल भर बाद आए हैं और सभी उनको बहुत दिनों से इंतजार कर रहे थे, इसलिए यहाँ पर बन ठन के शब्द का इस्तेमाल बादलों के लिए किया गया है। अब क्या है, कविता में आए मानवीयकरण तथा रूपक अलंकार के उदाहरण खोजकर लिखिए। तो यहाँ पर क्या दिया, मानवीय, सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, मानवीयकरण अलंकार कहाँ कहाँ पर है। Megh Aaye बड़े बनठन की, इनका मेघ का, मेघ की तुलना किससे की गई है, दामाद से। नाचती गाती बयार चली, यहाँ पर बयार कैसे नाचती गाती चलती है, उसकी जीवित इंसान से तुलना की गई है, इसलिए यहाँ पर मानवीयकरण अलंकार है। फिर उसके बाद में पेड़ झुककर झांकने लगे। अब पेड़ झुककर झांकने लगे, झांकने का काम कौन करता है, मनुष्य करता है, पेड़ नहीं कर, पेड़ थोड़ी ना करेंगे झांकने का काम, तो इसलिए यहाँ पर भी जो है मानवीयकरण अलंकार को इस्तेमाल किया गया है। फिर नेक्स्ट है, धूल भागी घाघरा उठाकर। तो क्या है, धूल तो घाघरा पहनती नहीं, कौन पहनता है, स्त्री पहनती है, इसलिए यहाँ पर भी मानवीयकरण अलंकार का इस्तेमाल किया है। बाकी चितवन उठा नदी ठिठकी। अब नदी कैसे ठिठक सकती है और कैसे उसका चितवन जो है वो शंकामय हो सकता है, तो इस कंडीशन में क्या होगा, यहाँ पर भी स्त्री से बोला गया है, नदी की तुलना किससे की गई, स्त्री से की गई, इसलिए यहाँ पर भी मानवीयकरण अलंकार है। बूढ़े पीपल ने जुहार की, और पीपल की तुलना किससे की गई है, घर के बड़े बुजुर्ग के साथ, यहाँ पर भी मानवीयकरण अलंकार है। बोली अकुलाई लता, अब लता क्या है, क्या वो बोल सकती है, नहीं बोल सकती, बोलता कौन है, मानव, तो यहाँ पर भी निर्जीव का सजीव से जो है मिलन किया गया है, तो यहाँ पर भी मानवीयकरण अलंकार है। फिर हर साया तालाब लाया पानी परात भर के, अब परात भर के लाने का काम तो कोई सजीव व्यक्ति ही कर सकता है और तालाब तो निर्जीव है, तो यहाँ पर भी मानवीयकरण अलंकार प्रस्तुत किया गया है। फिर रूपक अलंकार कहाँ है, क्षितिज अटारी गहराई दामनी दमकी, जहां पर विशेषण और विशेष्य साथ होते हैं और इनके बीच की समानता को मतलब बोली दिया जाता है कि जो है वो एकदम एक जैसे हैं। तो यहाँ पर क्या है, क्षितिज अटारी। अब क्षितिज क्या होता है, वो छत के समान ही तो है, तो क्षितिज और अटारी को सेम कर दिया गया है, इसलिए यहाँ पर रूपक अलंकार है। फिर दामिनी दमकी, दामिनी मतलब कौन हो गया? बिजली का चमकना, तो बिजली क्या, बिजली दमकी, तो यहाँ पर विशेषण और विशेष्य साथ होने के कारण यहाँ पर रूपक अलंकार होगा। नेक्स्ट, कविता में जिन रीति रिवाजों का मार्मिक चित्रण हुआ है उनका वर्णन कीजिए। मतलब कि जो हम रीति रिवाज करते हैं, यानी कि दामाद के आने पर जो भी रिवाज फॉलो किए जा रहे हैं उनका यहाँ पर वर्णन किया है। अब हमें उनके बारे में बताना है। इस कविता में कई जगह किया गया है, तो कहाँ कहाँ किया गया? गांव में मेहमान चाहे किसी के भी घर आए, परंतु उत्सुकता और उल्लास पूरे गांव में होता है। यानी किसी भी घर के दामाद आए, पूरा घर जो है उनका ही इंतजार करता रहता, मतलब पूरा गांव उनका इंतजार करेगा। सभी लोग अपने अपने तरीके से मेहमानों के स्वागत में जुट जाते हैं। वो सोचते हैं कि चलो हम भी कुछ कर देते हैं, हम भी कुछ कर देते हैं, तो इस तरीके से पूरा गांव जो है वो शामिल हो जाता है। गांव की स्त्रियां मेहमान से पर्दा करने लगती हैं, बुजुर्ग झुक कर उनका स्वागत करते हैं, पैरों को धोने के लिए परात में पानी लाया जाता है। इस प्रकार से इस कविता में कुछ ग्रामीण रीति रिवाजों का चित्रण किया गया है, बहुत ही खूबसूरत ढंग से किया गया। जितने भी रिवाज, घर के बुजुर्ग घर के मेहमान का स्वागत करते हैं, गांव वाले बहुत प्रसन्न हो जाते हैं, परात लाके उनके पैर धोए जाते हैं। तो ये जितने भी चित्रण किए गए हैं ये हमें शुरू से हम देखते आ रहे हैं, लेकिन यहाँ पर प्रकृति के रूप में हमारे सामने प्रस्तुत किए गए। प्रकृति में ये सब चीजें कैसे घटित होती हैं ये हमको यहाँ पर बताया गया है। नेक्स्ट, कविता में कवि ने आकाश में बादल और गांव में मेहमान यानी कि दामाद के आने का जो रोचक वर्णन किया है उसे लिखिए। तो अभी तक हमने जो पूरा पढ़ा है उसे यहाँ पर लिखना है, ठीक है, ये ध्यान रखना है। हमने पूरा पढ़ा है, वो बहुत बड़ी कविता है, तो उसे हम यहाँ पर शॉर्ट करके सरल भाषा में लिखेंगे। कैसे लिखेंगे इसको देखते हैं। कविता में मेघ और दामाद के आगमन में समानता बताई गई। हमने बताया कि दामाद के आने और मेघों के आने में समानता बताई गई है। जब गांव में मेघ आते हैं तो सारे लोग खुशियां मनाते हैं और अपने अपने खिड़की दरवाजे मेघों के दर्शन के लिए खोल देते हैं। प्रकृति के सारे अंग भी जैसे उनके स्वागत के लिए तैयार बैठे होते हैं। जैसे आंधी का उठना, धूल का अपना घाघरा उठाकर भागना, नदी का की बाकी नजर से देखना, ठीक उसी प्रकार गांव में दामाद के आने पर उल्लास और उमंग का माहौल छाया रहता है। स्त्रियां ओट से दामाद को तिरछी नजरों से देखती हैं। गांव के बड़े बुजुर्ग दामाद का स्वागत सम्मान करते हैं। तो यहाँ पर जितने भी चीजें घटित हुई हैं उन सारी चीजों को यहाँ पर हमें संक्षेप रूप में लिखना है, मगर ध्यान रखिएगा प्रकृति का भी बताना है और दामाद का भी बताना है। दोनों परिदृश्यों को समानता लेकर हमें चलनी है, क्योंकि ये समानता ही इस पाठ की विशेषता है।
लास्ट क्वेश्चन क्या पूछा है, काव्य सौंदर्य लिखिए। काव्य सौंदर्य हम कैसे लिखेंगे? पहला क्या है, पाहुन जो आए हों गांव में शहर के Megh Aaye बड़े बनठन के। तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या बताएंगे काव्य सौंदर्य में, इसका भाव क्या ये बोल रहा है। दामाद के रूप में प्रकृति का मानवीयकरण हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर काव्य सौंदर्य जब हम बताते हैं तो काव्य सौंदर्य में हमने आपको पहले भी बताया है कि किस भाषा में लिखा गया है, कौन सा अलंकार इस्तेमाल हुआ है, शैली कैसी है, ये सारी चीजें हम बताएंगे। तो सिर्फ हमें इन दो पंक्तियों पे ही हमें बताना है इसका काव्य सौंदर्य क्या है, पूरे पाठ का नहीं बताना है, हमें सिर्फ इन दो का बताना है। तो क्या दिया, प्रस्तुत पंक्तियों में पाहुन अर्थात दामाद के रूप में जो है प्रकृति का मानवीयकरण हुआ है। कवि ने प्रस्तुत कविता में चित्रात्मक शैली का उपयोग किया है, मतलब जो वो हमको हमारे सामने कर रहे हैं वो हमारे सामने चित्र प्रस्तुत कर रहे हैं कि ऐसा ऐसा हो रहा है और हम उस चीजों को इमेजिन कर सकते हैं। इसमें बादलों के सौंदर्य का मनोरम चित्रण हुआ है। कविता की भाषा सरल तथा सहज होने से के साथ ग्रामीण भाषा जैसे पाहुन शब्द का भी इस्तेमाल किया गया है। पाहुन दामाद के लिए गांवों में बोला, गांव की भाषा है तो मतलब सरल भी है मगर कुछ ग्रामीण शब्दों का भी इस्तेमाल किया है। पर बंठन में बावर्ण की अवनति होने के कारण अनुप्रास अलंकार है तथा पाहुन जो आए हैं में उत्प्रेक्षा अलंकार है। जो शब्द जहां से लगता है वहां पर उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। तो इस तरीके से हम पूरा काव्य सौंदर्य व्यक्त करेंगे और यहाँ पर हमने इस पाठ को आपको बहुत अच्छे से समझाया। ये पाठ बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत सारी चीजें हमें बताता है जो हम जानते हैं लेकिन उसे नए ढंग से हमारे सामने प्रस्तुत किया है। तो ये चैप्टर यानी कि इस पाठ का भावार्थ और प्रश्न उत्तर आपको बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। नेक्स्ट चैप्टर लेकर हम जल्दी आपके सामने फिर से उपस्थित होते हैं। Thank you, bye.